Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, आपके स्क्रीन पे है, by what number should five by four to the power negative two be divided so that quotient is one by two to the power minus three. ऐसे क्वेश्चंस में अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्योंकि इसमें कई कंसेप्ट यूज हो जाते हैं, जैसे कि एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स, वो तो है ही, ऊपर से फ्रैक्शंस और ऊपर से पावर भी नेगेटिव, राइट, और साथ में quotient वगैरह, ऐसे वर्ड सुन के भी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज के वीडियो में इस कंसेप्ट को बहुत अच्छे से स्टेप बाय स्टेप क्लैरिफाई करेंगे एंड मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सभी को बहुत अच्छे से समझ आए। तो बड़े ध्यान से इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। By what number should this be divided, ये नंबर को किसके साथ डिवाइड किया जाए। तो मैं सबसे पहले क्या करूं, मान लेते हैं कि x के साथ डिवाइड किया जाए क्योंकि अननोन नंबर ही तो हमें निकालना है। तो मैं क्या करता हूं, यहां पर मैं सॉल्यूशन स्टार्ट करते वक्त सबसे पहले लिखता हूं कि जी अगर five by four to the power minus two को डिवाइड किया जाए किसके साथ, x के साथ, तो quotient क्या आता है, one by two to the power minus three. ध्यान से देख लो, बिल्कुल बेसिक चीज सबसे पहले लिखनी चाहिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होती। डायरेक्टली नहीं बच्चों को करवाना कि इसको उसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, फिर तो क्रैमिंग हो जाएगी। पूरा Basic Concept. अब ये डिवाइड का साइन है क्योंकि मैं x के साथ डिवाइड कर रहा हूं। करूंगा क्या और क्लियर कैसे करेंगे कि देखो डिवाइड का मतलब क्या होता है, ऐसे नीचे x होगा, डिवाइड बाय x का मतलब डिनोमिनेटर में x, कोई बात नहीं, ये बना। अब क्या करेंगे, मुझे तो x की वैल्यू निकालनी है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई, इस x को दूसरी तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर ये x दूसरी तरफ ले जाके मल्टीप्लाई करोगे तो मैं एक स्टेप यहां से काट के क्या कर रहा हूं, अब x को इधर मल्टीप्लाई कर रहा हूं, राइट। नीचे वाले x को उठा के हम दूसरी तरफ ऊपर ले गए। अब क्या करेंगे, अब हम ये जो five by four power minus two है, अब उल्टा क्रॉस मल्टीप्लाई भी तो होगा ना, ये वन बाई टू को दूसरी तरफ नीचे ले आएंगे, जिसको कुछ क्लासेस में या कुछ बच्चों को कैसे पता होता है, dividing both side by one by two to the power minus three. लेकिन क्रॉस मल्टीप्लाई भी बोलते हैं कि इस टर्म को उठा के नीचे ले आइए। तो मैं क्या कर रहा हूं, one by two to the power minus three नीचे आ जाएगी। और देखिए ये मेरी x की वैल्यू आपके सामने है, x की वैल्यू ये आएगी, लेकिन इसको सिंप्लीफाई करना है। अब इन शॉर्ट अगर देखें, जब ये क्वेश्चन था ना कि इसको किसके साथ डिवाइड करें कि ये बने, तो एक्चुअल में इनकी Division ही करनी थी। Five by four power minus two को one by two power minus three से डिवाइड कर दो तो आंसर आ जाता, लेकिन वो क्रैमिंग हो जाती, पता कैसे चलता कि डिवाइड क्यों किया। These are the steps कि मैंने इसको इसके साथ डिवाइड करना है तो x की वैल्यू आ जाएगी। अब डिवाइड करना सीखना है। चलिए ध्यान से देखिए, मैं अब ऊपर से क्वेश्चन भी रब कर रहा हूं because already हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट स्टेप ध्यान से देखिएगा क्या होगा। ये देखिए अब डिवाइड है ना, तो मैं इसको और सिंप्लीफाई करके क्या लिखता हूं, five by four to the power negative two. देखिए मैं डिवाइड का साइन दोबारा लगा देता हूं और इसको अब अच्छे ढंग से लिख लेते हैं कि जी one by two to the power minus three, it will be equal to x. मुझे x निकालना है। अब मेरा अगला Concept आता है, ये नेगेटिव जो पावर है ना, इसको पॉजिटिव कैसे बनाया जाए। मैं कैसे बनाऊंगा, फाइव बाई फोर का उल्टा कर दीजिए, four by five, power positive बन गई, माइनस टू के बजाय पॉजिटिव। ये याद रखना, ये फाइव बाई फोर का रेसिप्रोकल कर देना तो पावर पॉजिटिव हो जाएगी। तो फिर ये तो इधर भी हो जाएगा, ये देखो वन बाई टू का उल्टा टू बाई वन कर दो तो पावर क्या हो गई, पॉजिटिव हो गई। माइनस थ्री की बजाय क्या आ जाएगा, प्लस का थ्री। देखते जाइए स्टेप्स को ध्यान से, कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके लिख सकते हैं, आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा डेफिनेटली। चलिए अब ये डिवाइड तो चलो ठीक है, लेकिन यहां पर फोर का स्क्वायर क्या है, सिक्सटीन, फाइव का square twenty five divided by two by one का मतलब तो टू ही होता है, ये क्या हो गया एट बाय वन, है ना, टू का क्यूब एट, वन का क्यूब वो तो वन ही रहेगा। अब डिवाइड के साइन को क्या कर दें, मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर दें। जब डिवाइड के साइन को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करते हैं तो एट बाय वन क्या बन जाएगा, वन बाय एट। हमारा आंसर बहुत नजदीक है। अब एट से सिक्सटीन काट दिया टू, तो आंसर क्या आएगा, टू बाय फाइव। क्या आएगा जी मेरा answer, two by twenty five, sorry two by twenty five. यानी कि अब क्वेश्चन को स्टेटमेंट ध्यान से सोचिए, इस नंबर को किसके साथ डिवाइड करेंगे कि ये quotient आए, तो किसके साथ डिवाइड करेंगे, हमने एक्स सपोज किया था ना, यानी कि टू बाई ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिक्वायर्ड quotient बनेगा। तो I hope इस तरह के क्वेश्चंस कैसे अटेम्प्ट करने हैं आपको अच्छे से समझ आए होंगे। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.